नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार बिस्कू न्यूज़ में। दोस्तों, शुरू करने वाला हूं यूपी upsssc की सभी भर्तियों पर आपके द्वारा पूछे गए सभी सवाल और मेरे जवाब। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको किसी भी भर्ती के संबंध में या परिणाम के संबंध में कोई भी न्यूज़ सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। दोस्तों, शुरू करता हूं। सबसे पहला कमेंट है नीरज कुमार जी का और ये कहते हैं, ग्राम पंचायत अधिकारी 2015 की वेटिंग लिस्ट कब तक आएगी सर? नीरज जी, आपको बताना चाहता हूं, वीडियो सॉरी ग्राम पंचायत अधिकारी 2015 की वेटिंग लिस्ट को लेकर अभी कोई जानकारी नहीं मिल पाई है। मैं इस बात को काफ़ी दिनों से पता करने का प्रयास कर रहा हूं, लेकिन अभी तक मुझे कोई भी जानकारी इस संबंध में मिली नहीं है कि इसकी वेटिंग लिस्ट कब तक आएगी या आएगी भी या नहीं आएगी। इसके बारे में आपको जब भी जानकारी मुझे मिलेगी तो आपको सबसे पहले बता दी जाएगी। ठीक है, अगला कमेंट, अगला प्रश्न लेते हैं प्रेम हरदुआ जी का और ये कहते हैं स्टेनो की ज्वाइनिंग कब तक होगी? देखिए प्रेम जी, स्टेनो की ज्वाइनिंग के बारे में जानकारी कुछ मुझे मिली है और वो ये है कि 15 अक्टूबर तक आपकी स्टेनो की ज्वाइनिंग होने की डेट मुझे मिली है। देखिए, मैंने पता करने का प्रयास किया स्टेनो की ज्वाइनिंग के संबंध में, तो उन्होंने मुझसे ये कहा कि 15 अक्टूबर तक आपकी ज्वाइनिंग होने के चांस हैं। ये मुझे उन्होंने एक संभावित डेट दी, ठीक है, और बाकी कोई भी और जानकारी मिलेगी तो आपको दे दी जाएगी। अगला प्रश्न लेते हैं। अगला कमेंट है सरस्वती शर्मा जी का और ये कहती हैं वीडियो वेटिंग लिस्ट 2016 का क्या हुआ ब्रदर? देखिए सरस्वती जी, वीडियो 2016 को लेकर बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हैं और मेरे पास काफ़ी दिनों से कमेंट भी कर रहे हैं और 50-50 कमेंट इस वीडियो 16 की वेटिंग लिस्ट को लेकर मुझे आते हैं और मैं उनको पढ़ता भी हूँ। और मैंने ये पता करने का प्रयास भी किया कि वीडियो 16 की वेटिंग लिस्ट आयोग में बन रही है या नहीं बन रही है, तो उन्होंने मुझसे ये कहा कि हाँ भाई, इस लिस्ट पर कार्य हो रहा है। ठीक है, आखिर ये जारी कब तक होगी उन्होंने मुझे ये बताया नहीं, लेकिन उन्होंने केवल मुझसे ये कहा कि इस वेटिंग लिस्ट पर कार्य जारी है और जल्द ही जारी की जाएगी, ये बताया गया। मैंने कहा सर कोई एक फिक्स डेट बताइए, तो मुझे उन्होंने डेट बताने से मना कर दिया। ठीक है, देखिए जानकारी जो मिलेगी बिल्कुल वही दूंगा, कभी भी आपको भ्रमित नहीं करूंगा। ठीक है, तो फिलहाल अपडेट ये है कि वीडियो 16 की वेटिंग लिस्ट पर कार्य चल रहा है। अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है नीरज तिवारी जी का और ये कहते हैं लोअर टू का फाइनल रिजल्ट जारी हो, यूपी upsssc मुर्दाबाद। देखिए लोअर टू के परिणाम को लेकर मैं आपको बता चुका हूं कि सितंबर के महीने में ये परिणाम आना मुश्किल है।
जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि अगस्त में परिणाम नहीं आएगा तो परिणाम नहीं आया, और फिलहाल जानकारी यह कि सितंबर में भी इसका परिणाम आना मुश्किल है, क्योंकि आपको बता चुका हूं मैं कि पोस्ट प्रेफरेंस के हिसाब से सिलेक्शन देने में आयोग को इस भर्ती में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ रही है। अगर आयोग सभी छात्रों को पोस्ट प्रेफरेंस के हिसाब से सिलेक्शन देता है तो बहुत सारी सीटें इसमें खाली रहेंगी। और आपको बता दूं, यूपी ट्रिपल एस सी इस भर्ती की सारी सीटें भरना चाहता है, एक भी सीट खाली नहीं छोड़ेगा, क्योंकि आयोग खाली सीटें तब छोड़ता है जब उसे योग्य अभ्यर्थी नहीं मिलते। लेकिन इस भर्ती में ऐसा नहीं है। इस भर्ती में साक्षात्कार के लिए भी तीन गुना से भी ज़्यादा छात्रों को लिया गया था। इसमें 600 प्लस पोस्ट हैं और करीब 2200 प्लस बच्चे इसमें साक्षात्कार के लिए सफल घोषित किए गए थे। तो करीब करीब साढ़े तीन गुना छात्र इसमें साक्षात्कार हुआ था उन छात्रों का। और वैकेंसी कितनी है? 600 प्लस। तो इसका मतलब ये है कि इनके पास योग्य अभ्यर्थी हैं और योग्य अभ्यर्थी होने के बावजूद आयोग इसमें सीट खाली नहीं छोड़ेगा। तो आयोग इसमें कुछ ऐसा फंडा अपनाएगा जिससे सभी छात्रों को इसमें सिलेक्शन हो और सारी की सारी सीटें इसमें भर जाएं। और ये बात आपको मैं पहले भी बता चुका हूँ। केवल यही मैटर इस भर्ती को लेकर फंस रहा है और इस भर्ती पर कोई भी दिक्कत नहीं है। और कुछ छात्रों ने यह भी कहा कि सर क्या ये भर्ती कैंसिल भी हो सकती है? तो भैया कैंसिल होने की आप टेंशन बिल्कुल ना लीजिए, बिल्कुल आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। कैंसिल होने का कोई मतलब नहीं बनता। अगर इनको कैंसिल ही करना होता ना तो ये दो दो बार इसकी लिखित परीक्षा ना कराते और साक्षात्कार भी ना कराते। इन चीज़ों पर काफ़ी खर्चा भी होता है, ठीक है। अगर इनको कैंसिल ये भर्ती करनी होती तो, तो अब तक कर दिया होता, ठीक है। सोलह की भर्ती को 2021 तक ये नहीं खींचते। अगर इन्होंने ये भर्ती 2021 तक खींची है और साक्षात्कार भी लिया है तो भैया ये भर्ती पूरी होगी। और जानकारी ये मिली है कि इस भर्ती पर वैसी कोई दिक्कत नहीं है कैंसिल होने वाली। <coughs> ठीक है दोस्तों, तो कैंसिल होने के शब्द से आप बिल्कुल परेशान ना हो, केवल प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग सिलेक्शन देने में आयोग को दिक्कत आ रही है और उम्मीद करता हूं जल्द ही ये दिक्कत भी सॉल्व कर ली जाएगी, ठीक है। और इस भर्ती के बारे में आपको बता चुका हूं मैं, हो सकता है कि आपको प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग सिलेक्शन ना मिले और, और ऐसा करने पर आ, कोई भी छात्र कोर्ट भी नहीं जा पाएगा, ठीक है, क्योंकि सिलेक्शन देने में आयोग का निर्णय अंतिम होता है। आगे चलते हैं। अगला कमेंट है संतोष पटेल जी का, ये कहते हैं होम्योपैथिक फाइनल रिजल्ट कब आएगा? हाँ जी, होम्योपैथिक परिणाम को लेकर जानकारी है हंड्रेड परसेंट, इस बात में कोई शक नहीं है। इस भर्ती के परिणाम को लेकर जानकारी मुझे मिल चुकी है और आपको बता दूं कि इसी महीने में, सितंबर के महीने में होम्योपैथिक भर्ती का फाइनल रिजल्ट जारी होना है। ये जानकारी मुझे बिल्कुल मिली है यूपी ट्रिपल एस सी कर्मचारी के द्वारा और एकदम ऑफिशियल है, ठीक है। <coughs> अक्टूबर तक आपको वेट नहीं करना पड़ेगा, सितंबर में इसका परिणाम जारी कर दिया जाएगा।
आगे चलते हैं। अगला कमेंट है ब्रजेश जी का, और ये कहते हैं वीडियो सोलह की वेटिंग लिस्ट, इसके बारे में आपको बता चुका हूँ पहले ही मैं, ठीक है। अगला कमेंट है सर स्टेनो के बारे में, स्टेनो के बारे में कुछ बता दो सर, अशोक जी कहते हैं, ठीक है। स्टेनो का बता चुका हूँ मैं आपको कि सितंबर चला जाएगा आपका और स-, पंद्रह अक्टूबर तक आपको इसमें ज्वाइनिंग मिलने की उम्मीद है। हाँ जी, अगला कमेंट है वाई के एस स्टडी इनका, और ये कहते हैं वीडियो 2016 के रिजल्ट के बारे में बताओ। देखिए भैया वाई के एस जी, आपको बता दूं वीडियो 2018 की जो भर्ती है वो फिलहाल कोर्ट में है, ये बात आप जानते ही होंगे, और 22 सितंबर को इस भर्ती की सुनवाई है, ठीक है। और जहाँ तक जानकारी मुझे मिली है और जहाँ तक मैंने इस भर्ती के बारे में स्टडी की है, तो जानकारी मैं यही निकाल पाया हूँ और सारा सारांश यही निकाल पाया हूँ मैं कि ये भर्ती कोर्ट से बहाल हो जाएगी, ठीक है, और छात्रों को कोर्ट से जीत मिलना तय है। तो भैया जो भी इसमें ईमानदार छात्र हैं, मेहनती छात्र हैं, जिन्होंने संघर्ष करके मेहनत करके इस परीक्षा को पास किया है, तो उनको परेशान होने की कतई भी आवश्यकता नहीं है, ठीक है। ये भर्ती कोर्ट से बहाल होगी, 100% होगी और, और दोबारा परीक्षा देने की आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जो भी छात्र इसमें ईमानदार होंगे उनको सिलेक्शन मिलेगा और जो भी गलत छात्र हैं उनको बाहर किया जाएगा, ठीक है। और 22 तारीख को सुनवाई है, देखते हैं क्या होता है। जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको बता दी जाएगी। अगला कमेंट लेते हैं मनोज सिंह जी का। ये कहते हैं मंडी के रिजल्ट के बारे में सही न्यूज़ बताएँ, बस एक एक दिन एक एक महीना निकलता जा रहा है, अगले महीने फिर अगले महीने कोई बात नहीं हुई, बच्चे इतना परेशान हैं, आयोग के अंदर की न्यूज़ गलत हो जा रही है। मनोज जी आपको बताना चाहता हूँ मंडी परिषद के परिणाम को लेकर देखिए थोड़ी दिक्कत है इसमें, दिक्कत ज़्यादा बड़ी भी नहीं है। अ, अगर आप सोचें कि भाई कैंसिल हो जाएगी भर्ती है, तो कैंसिल होने वाला शब्द अपने दिमाग से बिल्कुल निकाल दीजिए, ये भर्ती कैंसिल नहीं होगी, क्योंकि अगर आयोग को कैंसिल करना होता तो वो पहले ही कर देता, इसमें टाइपिंग नहीं कराता, ठीक है। और कैंसिल होने वाली इसमें ऐसी कोई भी जानकारी नहीं है। थोड़ा पोस्ट कम करने की इसमें बात सुनने में आ रही है, ठीक है। और अगर पोस्ट वाकई में कम होती है तो आपको जानकारी मैं दे दूँगा कुछ दिनों में, ठीक है। यूपी ट्रिपल एस सी कर्मचारी द्वारा जानकारी पता करके आपको बता दी जाएगी कि इसमें वाकई में पोस्ट कम हो रही है या केवल एक अफवाह फैल रही है, ठीक है। ये आपको जानकारी देता हूँ, दूंगा मैं, एकदम सही न्यूज़ दूंगा, आप कुछ दो चार दिन का वेट कर लीजिए। और फिलहाल ये है कि भाई भर्ती एकदम सेफ है, इस भर्ती में कोई दिक्कत नहीं है, आपकी भर्ती जल्दी ही पूरी होगी, कैंसिल होने वाली इसमें कोई चांस नहीं है, ठीक है। परेशान बिल्कुल भी आप ना हो। अगला कमेंट है, आप ही कह रहे थे मंडी परिषद का जन, ये क्या है, जनाथा तंबा में जाएगा हंड्रेड परसेंट आपका रहे अक्टूबर, आप अक्टूबर में आएगा, सितंबर में चांस है। देखिए मंडी परिषद के बारे में आपको बता दिया मैंने, थोड़ी दिक्कत है और दिक्कत जल्दी पूरी कर ली जाएगी, वो आप परेशान ना होइए, ठीक है।
अगला कमेंट लेते हैं। अगला कमेंट है, मिश्कू भाई आपने स्टेनो के बारे में तो अब तक बात करना बंद कर दिया, बता दिया आपको मैंने, 15 अक्टूबर तक आप वेट कर सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। भाई तेरी एक बात अच्छी लगी, छोटा वीडियो बनाता है, thank you. अगला लेते हैं, मंडी इंस्पेक्टर रिजल्ट बता दिया मैंने आपको, ठीक है। हाँ जी, अगला कमेंट है ऋषभ सिंह जी का और ये कहते हैं फॉरेस्ट गार्ड एग्ज़ाम कब तक होगा। देखिए, फॉरेस्ट गार्ड की परीक्षा के लिए आपको 2022 का इंतजार करना पड़ेगा। सितंबर सॉरी 2021 में ये परीक्षा नहीं होगी। फॉरेस्ट गार्ड, बोरिंग टेक्नीशियन और आपका एएसओ, असिस्टेंट स्टैटिकल ऑफिसर, सहायक सांख्यिकी अधिकारी, ये तीनों परीक्षाएं आपको 2022 में ही देखने को मिलेंगी। 2021 में ये तीनों परीक्षाएं नहीं होंगी, ठीक है। तो आप फिलहाल 2022 का वेट कीजिए। और बाकी कमेंट है इनका ब्रजेश जी का लोअर टू के बारे में, ये मैं आपको बता चुका हूँ पहले ही मैं कि इसमें कोई पोस्ट कम नहीं हो रही है, सारी पोस्ट हैं पूरी की पूरी सेम पोस्ट हैं 641, ठीक है। दोस्तों ये हो गया आज का वीडियो। और अगर आप कोई भी जानकारी चाहते हैं किसी भी भर्ती के बारे में, कोई भी न्यूज़ चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, आपके सभी सवालों का जवाब दिया जाएगा। और अगर किसी भर्ती के बारे में या परिणाम के बारे में कोई भी जानकारी मुझे मिलती है तो आपको सबसे पहले मेरे चैनल पर दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।